Hello everyone, welcome to Smart Study channel. So this is part 2 of lecture uh, of topic Nation and Nationalism, राष्ट्र और राष्ट्रवाद, राइट। पहले हमने इससे पहले एक वीडियो इसके ऊपर आ गई है जिसमें हमने पार्ट वन डिस्कस किया था Nation And Nationalism का, जिसमें हमने देखा था कि Nation कैसे बना, ठीक है, कौन-कौन से अलग-अलग थ्योरीज है, Nation बेसिकली क्या था और Nation स्टेट्स क्या होती है, Nationalism क्या होती है, स्कॉलर्स, डिफरेंट स्कॉलर्स, ठीक है, रेनन, गेलनर क्या बोलते हैं उसके बारे में, राइट, वो हमने अच्छे से कवर किया था। आज हम देखेंगे theories of Nationalism. So this is very important topic with respect to IGNOU exams as well as assignments, ठीक है। तो अगर आपका IGNOU का एग्ज़ाम है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बाकी उसके बिना इसमें डिफरेंट सोर्सेज को रेफ़र किया गया है, तो ये सिर्फ IGNOU के लिए नहीं और भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स हैं with respect to history like UPSC, State Civil Services, तो सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर थ्योरीज ऑफ Nationalism. जब हम राष्ट्रवाद की बात करते हैं तो कौन-कौन सी थ्योरीज आती हैं, राइट, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आप ये फ्लो चार्ट देखें, इसमें क्या है, इसमें हमने थ्योरीज ऑफ Nationalism को डिवाइड किया है, राइट, ठीक है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। तो यहाँ पे आपको दिखेगा Non Modernist theories. Non Modernist means गैर, अ, अ, गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत, ठीक है, और इधर है मॉडर्निस्ट मतलब आधुनिकतावादी सिद्धांत, ओके। तो Non Modernist जो थे वो, अ, बेसिकली, अ, गैर आधुनिक जो लोग थे, स्कॉलर्स थे, वो क्या बोलते हैं कि जो Nationalism की बात है, हम बोलते हैं कि, अ, ट्वेंटियथ सेंचुरी, नाइनटीन सेंचुरी में आया, एटीन टू ट्वेंटी सेंचुरी का बेसिकली पीरियड मानते हैं Nationalism का। तो जो गैर आधुनिकतावादी स्कॉलर्स थे वो ऐसा नहीं मानते थे, ठीक है। इसकी भी आगे टाइप्स है, हम देखेंगे कौन क्या बात करता है, बट इनका बेसिकली था कि ये ऐसा नहीं है कि कुछ नया फिनोमेना था, ठीक है, बिकॉज हम जब Nationalism की बात करते हैं तो Nationalism क्या है, ठीक है, हम बोलते हैं कि ये सिर्फ इंडिया में, अगर हम देखते हैं इंडियन नेशनल मूवमेंट, तो ऐसा नहीं था ये इंडिया का फिनोमेना था या फिर ये यूरोप का फिनोमेना था, it is not like that, okay. तो ये स्प्रेड हुआ ग्लोबली, डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में हुआ, राइट। एशिया में देखेंगे, अफ्रीका में देखेंगे, यूरोप में देखेंगे, so it has been, uh, spread every like different parts of the world, right. तो इसमें इतना स्प्रेड हुआ तो सिर्फ ये नहीं था कि कुछ internal factors of the society work कर रहे थे, एक्सटर्नल भी कर रहे थे, बिकॉज ये ग्लोबल फिनोमेना बन गया था, ठीक है, अलग-अलग जगहों पे, अ, वर्ल्ड में स्प्रेड हुआ था। तो इसलिए जो है स्कॉलर्स अलग-अलग बातें करते हैं, अलग-अलग थ्योरीज देते हैं Nationalism के स्प्रेड में। और ये जो Non Modernist स्कॉलर्स हैं, गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत, ठीक है, ये क्या बोलते हैं, कि जो Nationalism था, आप कह रहे हो मॉडर्न फिनोमेना, ऐसा नहीं था। जो आप कह रहे हो Nationalism इतना फैला, अलग-अलग एरियाज में गया, राइट, ठीक है, तो इट इज़ नॉट पॉसिबल कि वो छोटा सा एक टाइम पीरियड में हो गया। आपने 18 टू 20 सेंचुरी रख दिया, उसमें इतना मतलब बड़ा फिनोमेना जो पूरा वर्ल्ड वाइड स्प्रेड हुआ था, वो कैसे पॉसिबल है, ठीक है। तो बोलते हैं कि ये लॉन्ग हमारी हिस्ट्री जो है, हम बहुत साल पहले देखेंगे तो ये वहाँ से आता है, ठीक है, ये कोई बिल्कुल नया फिनोमेना नहीं था, ठीक है। ये बेसिकली Non Modernist स्कॉलर्स की थ्योरी है, राइट। तो इसमें आगे अभी टाइप्स आती हैं, एवोल्यूशनिस्ट मीन्स विकासवादी, नेचुरलिस्ट, ठीक है, प्रकृतिवादी, और पेरिनलिस्ट, ठीक है, मतलब निरंतरवादी। तो ये अभी आके डिफरेंट डिफरेंट थ्योरीज देंगे, मानेंगे ये सारे कि हाँ ये जो Nationalism जो है it is not a new phenomena, कुछ न्यू फिनोमेना नहीं है, मॉडर्न फिनोमेना नहीं है, ये हमारे जो रूट्स, हमारे कल्चर से लिंक्ड है, हमारे पास्ट से, हमारे हिस्ट्री से, राइट। बट इसमें भी आगे डिफरेंट वेरिएशंस है। ऐसे ही आप मॉडर्निस्ट देखेंगे, ठीक है, आधुनिकतावादी सिद्धांत, इसमें भी जो है डिफरेंट स्कॉलर्स डिफरेंट बातें बोलते हैं, वो हम देखते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर Non Modernist के साथ। अगर आपने पहला लेक्चर नहीं देखा तो बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने उसमें अच्छे से समझाया है कि Nation क्या होता है, Nationalism क्या होता है, राइट। तो आप वो देख सकते हैं अगर आपने नहीं देखा, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूँगी, ठीक है। तो मैं मतलब मैं वही है कि आप पहले वो लेक्चर देख लीजिए, उससे आपको इसको समझने में भी हेल्प होगी, ठीक है। तो चलिए Non Modernist देखते हैं अभी। Non Modernist गैर, गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत। तो हमने जैसे इसमें बात की कि ये जो मॉडर्निस्ट हैं, राइट, ये बोलते हैं कि Nationalism जो है वो इतने कम टाइम 18 टू 20 सेंचुरी के बीच में नहीं आया, मतलब ये नहीं है कि 18 सेंचुरी में स्टार्ट हो गया, ठीक है, 20 सेंचुरी बस इतने से पीरियड में होगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। ये हमारा जो लॉन्ग हिस्ट्री है इसमें इसकी रूट्स हैं, ओके। तो इसमें हम सबसे पहले देखते हैं नेचुरलिस्ट को। नेचुरलिस्ट मतलब प्रकृतिवादी। अब ये क्या बोलते हैं, ये तो देखिए ये सिंपल बोलते हैं कि भाई जो ह्यूमन माइंड है, ठीक है, ह्यूमन का माइंड है, उसी में Nationalism, लोगों के माइंड में, लोगों के दिलों में Nationalism जो है एक मतलब नेचुरल फिनोमेना है, ठीक है। ये कुछ ऐसा है जो होगा ही लोगों के मन में, ठीक है, ऐसी फीलिंग है, ऐसा सेंटीमेंट है, ठीक है, जो हमेशा से लोगों के मनों में, दिल में होता है, ठीक है। और इसीलिए ये बोलते हैं कि हमें Nationalism कैसे आया, क्यों आया, ये डिस्कस करने की बात नहीं आती। अगर हमें कहीं Nationalism नहीं दिख रहा तो वो क्वेश्चन आता है कि कैसे नहीं दिख रहा, बिकॉज ये बाय बर्थ ही मतलब नेचुरली ही मानते हैं कि स्टार्टिंग से जो ह्यूमंस हैं, ठीक है।
उनके माइंड में, उनके हार्ट में ये जो सेंटिमेंट्स है, नेशनलिज्म वाली फीलिंग है, राष्ट्रवाद की राष्ट्रवाद की भावनाएँ हैं, तो ये तो कुछ नेचुरल है जो ह्यूमन माइंड में स्टार्टिंग से रूटेड है, ठीक है। तो अगर नहीं है, हम फिर क्वेश्चन आता है कि क्यों नहीं है, क्योंकि जब किसी चीज़ को हम नेचुरली बोल दिया कि यार ये ऐसा ही है, ठीक है, जो सूरज है लाइक सन है, ठीक है, वेस्ट ईस्ट से राइज होता है, ऐसा ही है, है ना। तो अगर हम अब बाई चांस ईस्ट से ना राइज हो किसी दिन, फिर हम क्वेश्चन करेंगे, ठीक है, उसको एक फैक्ट की तरह वो यूनिवर्सल ट्रुथ बना हुआ है। तो सिमिलरली ये बोलते हैं नेचुरलिस्ट प्रकृतिवादी कि ऐसा ही है, स्टार्टिंग से ही ह्यूमंस के माइंड में, हार्ट में ऐसे सेंटिमेंट्स आते हैं, ठीक है, अगर नहीं आते तो क्वेश्चन करने की बात है, ठीक है। तो ये तो बिल्कुल नेचुरलिस्ट की नेचुरली फिनोमेना है, अगर ह्यूमन है उसके माइंड में ऐसी फीलिंग्स होंगी, ठीक है, राष्ट्रवाद की भावनाएँ होंगी। सेकंड कैटेगरी आती है पेरेनलिस्ट, मतलब निरंतरवादी। अब ये क्या बोलते हैं, ठीक है, ये बोलते हैं कि जो ये ट्रेडिशन था नेशनलिज्म का, ठीक है, ये हमारा हिस्ट्री में बैक बना है, ठीक है, हमें दिखा भी रहा है मॉडर्न टाइम में, बट ये बन कब चुका है, it has been formed in the history, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे बहुत अच्छी एग्जांपल दी जाती है पाकिस्तान की, ठीक है। अब पाकिस्तान आपको पता है कि कैसे हुआ था, ठीक है, अगर हम इंडियन नेशनल मूवमेंट में देखें, ठीक है, 1906 में मुस्लिम लीग बनती है, राइट, ठीक है, उसके बाद धीरे धीरे जो पाकिस्तान के हिंदू मुस्लिम वाली बात होती है, अलग अलग कॉन्फ्लिक्ट्स आने लगते हैं, ठीक है, मुस्लिम सेंटिमेंट स्ट्रॉन्ग होने स्ट्रॉन्ग होने लगते हैं, धीरे धीरे जो है पाकिस्तान की डिमांड आती है 1940 में, आप पता आपको पता है पाकिस्तान की वो डिमांड करते हैं, राइट। फिर उसके बाद आप देखिए मतलब डिमांड बढ़ती रहती है और उसके बाद जो है नाइनटीन फोर्टी सिक्स में डायरेक्ट एक्शन डे हो जाता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा जो है दंगे फसाद होते हैं, रायट्स होते हैं, ठीक है, हिंदू मुस्लिम्स के। उसके बाद बोलते हैं कि अब वो है ही है, माउंटबेटन प्लान में आता है कि अभी पार्टीशन करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो सारा ये जो मुस्लिम्स के इतने सेंटिमेंट स्ट्रांग होना, ठीक है, एक पाकिस्तान नेशन बना on the basis of religion, right, ये हम अपनी इंडियन नेशनल मूवमेंट में देखते हैं। और ये टाइम पीरियड आप देखेंगे कौन सा टाइम पीरियड था, nineteen century, twenty century basically, है ना। तो हम तो जो अभी हम पढ़ते हैं हम यही देखते हैं कि उस टाइम पे बना, राइट, जो पाकिस्तान नेशन है। बट इसके ऑपोजिट में, ठीक है, जो जिन्ना थे, जब जिन्ना से पाकिस्तान की बात की गई तो उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं है कि जो पाकिस्तान था, ठीक है, वो अभी 1940 के बाद बना है। हम मतलब आप वो बोलते हैं कि आप बोल रहे हैं 1940 के बाद पाकिस्तान की डिमांड आई है, ऐसा कुछ नहीं था, ठीक है। ये 1940 उन उनसे जब बात की गई उस टाइम पे, ठीक है, तो ये बोलते हैं ऐसा नहीं है, जिन्ना बोलते ये जो मुस्लिम Nation बन रहा है, ठीक है, ये ऐसा नहीं है कि अभी जो पॉलिटिकल चीज़ें चल रही है उसके कारण डेवलपमेंट हुई है, बल्कि ये हमारे मिडीवल पास्ट में ही आप देखेंगे, है ना। इन्होंने बोला मध्यकालीन भारत में ही जो कहीं ना कहीं मुस्लिम Nation जो था अच्छी खासी फॉर्म में, फुली फर्न फुली फिनिश्ड फॉर्म में एग्जिस्ट करता था। Because उन्होंने बोला कि जैसे मुगल्स वगैरह और मुस्लिम, है ना, उस टाइम पे लोग थे, ठीक है, तो उनके माइंड्स में तभी जो है एक अलग Nation, एक Nationalism तभी से एग्जिस्ट करती थी, ठीक है। तो इसीलिए बोलते हैं कि पाकिस्तान जो है बहुत पहले से एग्जिस्ट करता था। ये ये नहीं है कि हमारे अभी जो हमारी नेशनल मूवमेंट है या हमारा रिसेंट पास्ट है उसमें क्रिएट हुआ है, ठीक है। तो ये ये नहीं बोलते कि अभी हिंदू मुस्लिम्स में जो रायट्स हो रहे हैं या इनकी आपस में बॉन्डिंग नहीं बैठ रही इसके कारण पाकिस्तान बनने की बात आई है, बट ये बोलते हैं कि पाकिस्तान हमेशा से ही था, लोगों के मन में था, बस ये था कि लोग तब उस टाइम पे मुस्लिम्स जो थे वो कॉन्शियस नहीं थे, ठीक है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि ये बोलते हैं पुरानी हिस्ट्री में ही, मिडीवल पास्ट में ही जो है पाकिस्तान बन गया था, बट बस मुस्लिम्स जो थे अभी अवेयर नहीं है। और ये ऐसा नहीं है कि रिसेंट जो डेवलपमेंट्स हुई हैं हिंदू मुस्लिम्स के बीच में उसके कारण पाकिस्तान आया, राइट, वो हमेशा से लोगों के बीच में था। तो पेरेनलिस्ट जो निरंतरवादी हैं वो वही बोलते हैं कि Nationalism हमारे पास्ट में बना था, ठीक है। जैसे यहाँ पे जिन्ना ने बोला कि पाकिस्तान जो है वो मिडीवल टाइम से मध्यकालीन भारत में ही बन गया था, ठीक है, बस हाँ लोगों को अवेयरनेस नहीं थी, ठीक है। तो इसलिए अब देखेंगे आप कहीं ना कहीं यहाँ पे क्या हुआ है, हमारा पास्ट जो था उसको जो मोल्ड किया गया है, ठीक है, उसको जो है एक अलग फॉर्म दी गई है, राइट, ठीक है। जबकि आपको पता है हम जब हमारा मिडीवल इंडियन हिस्ट्री पढ़ते हैं या मध्यकालीन भारत के बारे में पढ़ते हैं, उधर हम कभी भी ऐसा नहीं पढ़ते कि पाकिस्तान पहले ही एग्जिस्ट करता था, राइट, कभी ऐसा नहीं पढ़ते। बट जिन्ना का क्या कहना था, मोहम्मद अली जिन्ना, वो बोलते थे पाकिस्तान तो तब से ही है। तो कहीं ना कहीं वो अपने पास्ट को तोड़ मरोड़ रहे थे according to his definition, right, अपने व्यूज़ को सेटिस्फाई करने के लिए वो जो है हमारे पास्ट को मॉडिफाई कर रहे थे। तो इसीलिए बोला जाता है कि पेरेनलिस्ट जो स्कॉलर्स हैं, ठीक है, जो निरंतरवादी स्कॉलर्स हैं, इतिहासकार हैं, वो कहीं ना कहीं अपने व्यूज़ को सेटिस्फाई करने के लिए, ठीक है, अपनी हाँ कि हम ऐसा बोल रहे हैं तो ये सही है, उस चीज़ को दिखाने के लिए कहीं ना कहीं हमारे पास्ट के साथ, हमारे कल्चर के साथ, हिस्ट्री के साथ छेड़खानी करते हैं, ठीक है। So they change the form of our culture, right, our past. So इसीलिए बोला गया है, स्कॉलर्स इसीलिए बोलते हैं कि जो पैरेललिस्ट पोजीशन है वो डिस्क्राइब करती है एक इन्वेंटेड ट्रेडिशन, जो ट्रेडिशन ऑलरेडी ऐसा नहीं होता बट उसको इन्वेंट किया जाता है to satisfy our views, right, to give legitimacy to our claims. जैसे मोहम्मद जिन्ना ने कहा कि उन्होंने दावा किया कि पाकिस्तान जो है that has been formed in medieval history, उन्होंने वैसा दावा किया था और उसको जो है सही कि हाँ वो, अ, लोग सही माने, उसको लेजिटिमाइज करने के लिए उन्होंने हमारे जो नेशन में पास था, हमारा मिडीवल इंडिया था, ठीक है, उसको ही उन्होंने चेंज कर दिया, ठीक है। इसी तरह से ये बोलते हैं कि ये इन्वेंटेड ट्रेडिशन होता है जिसको मैन्युफैक्चर किया जाता है, ऐसे नेचुरली नहीं होता, राइट। तो ये पेरेनलिस्ट की बात आती है। और ये जो इन्वेंटेड ट्रेडिशंस की बात है ये सबसे पहले, अ, कौन से हिस्टोरियन ने दी थी? एरिक हॉब्सबॉवन। इन्होंने ये कॉन्सेप्ट दिया था इन्वेंटेड, अ, ट्रेडिशंस का। और यहाँ पे ये नेशनलिज्म में बहुत इंपॉर्टेंट हो जा, हो जाता है जब हम पेरेनलिस्ट की बात करते हैं, ठीक है। तो आगे थर्ड थर्ड पॉइंट है एवोल्यूशनिस्ट, ठीक है, विकासवादी। ये थर्ड कैटेगरी आती है Non Modernist स्कॉलर्स की जो नेशनलिज्म के बारे में लिखते हैं, ठीक है। अभी एवोल्यूशनिस्ट क्या बोलते हैं कि हाँ, ये, ये नहीं कहते कि अभी मॉडर्न पीरियड में जो है नेशनलिज्म नहीं है, पहले से ही था, ये था वो था, ये नहीं बोलते। ये क्या बोलते हैं कि हाँ ठीक है, अभी मॉडर्न इरा में नेशनलिज्म वाइड स्प्रेड है, ठीक है, अलग-अलग एरियाज में है, ये बात मानते हैं ये, बट ये बोलते हैं कि उसकी एक्सप्लेनेशन करने के लिए हम जो है प्री मॉडर्न हिस्ट्री में हम जा सकते हैं, ठीक है, वहाँ पे हमें फैक्टर्स मिलते हैं, उसके बेस पे हम जो है एक्सप्लेन कर सकते हैं अभी की नेशनलिज्म को, ठीक है। इसमें बहुत अच्छी एक एग्जांपल दी जाती है ग्रीक नेशनलिज्म की, ठीक है। अब ग्रीक नेशनलिज्म आप देखेंगे बेसिकली नाइनटीन सेंचुरी में होता है, ठीक है। तो बट क्या है, जब हम उसका पास देखते हैं, ठीक है, हमने जैसे MHI-01 के लेक्चर्स पे भी कवर किया था, ठीक है, M A first, history first year में हम कवर करते हैं कि पर्शियंस और ग्रीक्स की आपस में प्रॉब्लम चलती है, राइट, स्टार्टिंग में एंशिएंट पीरियड में, ठीक है। तो उनकी उस टाइम पे, अ, आपस में लड़ाइयाँ चलती रहती हैं। फाइनली जो है ग्रीस जो होता है वो विक्टोरियस होता है, ठीक है, वो जीतता है। तो उस टाइम पे भी बोलते हैं कि नेशनलिज्म ग्रीस लो-, ग्रीक के लोगों में था, ठीक है, कोई उस टाइम पे ऐसा अलग से नेशन ये वो ऐसी बात नहीं थी, बट हाँ एक वो आइडियोलॉजिकल कॉन्सेप्ट था नेशनलिज्म का लोगों के बीच में, ठीक है, उस क्लासिकल एज एंटीक टाइम में, राइट, एंशिएंट टाइम में। बट उसके बाद जैसे वो हुआ, ठीक है, उसके बाद आप देखेंगे बाइजेंटाइन एम्पायर रूल करती है, ठीक है, अराउंड ट्वेल्व, ट्वेल्व टू फोर्टीन, सेंचुरी में, उसमें क्या होता है, सॉरी थर्टीन फोर्टीन सेंचुरी में, तो उसमें भी उस टाइम पे भी आप देखेंगे, ठीक है, ग्रीस Nationalism वॉज देयर, ठीक है, तो वहाँ पे उस टाइम भी आपको अच्छे से मिलेगा कि हाँ ग्रीक के लोग जो हैं अपने पास्ट के बेसिस पे, अपने ट्रेडिशंस के बेसिस पे जो है एक अपना Nationalism बना के रखते हैं, एक अपनी आइडेंटिटी बना के रखते हैं, ठीक है। तो इसीलिए बोलते हैं कि ग्रीस की चाहे Nation जो बना, ठीक है, वो उसका प्रॉपर Nationalism जो हमें दिखता है eighteenth, eighteen thirty means nineteen century में मिलता है, बट उससे पहले भी अगर हम उसका पास्ट देखेंगे, राइट, हम उसका एंशिएंट पीरियड देख लें, उस टाइम भी वहाँ पे Nationalism की फीलिंग्स थी। फिर जब बाइजेंटाइन एम्पायर ने रूल किया, कॉन्स्टेंटिनोपल वगैरह, आपको पता है सब रोमन हिस्ट्री, राइट, ठीक है, उस टाइम पे भी ग्रीस Nationalism हमें देखने को मिलती है। तो ये क्या हुआ कि है मॉडर्न फिनोमेना, अभी मॉडर्न टाइम में जो है एग्जिस्ट कर रही है Nationalism, बट उसका एक्सप्लेनेशन जो है पास्ट में है, ठीक है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि एवोल्यूशनिस्ट विकासवादी ये बात बोलते हैं कि जो अभी नहीं पुराने के हमारा कल्चर, हमारा ट्रेडिशन था, हमारी हेरिटेज थी, ठीक है, हमारे सेंटीमेंट्स थे कलेक्टिव नेशनल, कलेक्टिव जो कलेक्टिविज्म के, ठीक है, वो जनरेशन्स टू जनरेशन्स पास हुए हैं, ठीक है, उनकी वजह से जो Nation है वो मॉडर्न टाइम्स में इमर्ज हुआ है, ठीक है। तो इसलिए पास्ट के फैक्टर्स कंट्रीब्यूट करते हैं अभी जो Nation बना, राइट, ठीक है। बातों, बातें ये तीनों जो है पास्ट की ही करते हैं, ठीक है, अभी इसको बिल्कुल मॉडर्न फिनोमेना नहीं बातें, ठीक है, बट ये है कि अलग-अलग तरीके से डिफाइन करते हैं, ठीक है। तो हमने देखा कि पहले हमने, अ, देखा था, सॉरी एक मिनट, हाँ जी, तो हमने देखा था नेचुरलिस्ट प्रकृतिवादी क्या बोलते हैं, पेरिडलिस्ट, ठीक है, निरंतरवादी, एट देन एवोल्यूशनिस्ट विकासवादी, राइट। अभी हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा, उसमें हम बात करेंगे आधुनिक थ्योरीज पे, जो मॉडर्निस्ट थ्योरीज है Nationalism पे, ठीक है, उसको अच्छे से कवर करेंगे। तो बाकी अगर आपने लास्ट लेक्चर ही देखा तो पहले आप वो देख लीजिए, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का, बेल आइकन को प्रेस करें, इससे आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी जो भी हम videos डाल रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या है, अभी हम जो बहुत इंपॉर्टेंट हमारे टॉपिक्स है, ठीक है, MHI-9 के, उसको कवर कर रहे हैं। ये आपके IGNOU एग्जाम्स में भी इंपॉर्टेंट रहेंगे और आपके असाइनमेंट्स में भी। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, till then thank you, bye bye.